अब शेक कुमार ने मुनावर फारुखी को आईशा से बात करने पे डांट लगा दी है ऐसी काफे सारी चटपटी सी गॉसिप है जो कि बहुत ही जादा मज़ा जो है आप लोगों को आने वाला है मेरे चैनल पे क्यों क्योंकि बिग बॉस तो आप लोगों को मज़ा देते नहीं है मैंने ये बीड़ा अपने कंधों पे ले लिया कि भाई मैं बिग बॉस देखने वाली जंता को गॉसिप सुना के मज़ा जरूर दूंगी और आप लोगों को मेरे गॉसिप काफे ज़दा मज़े दाल लगते होंगे तो जल्द जल्दी मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए तो मुनावर, अरुन, अरुन की बीवी, अभिशेक, मनारा जो है सब लोग बैठे होते हैं वहीं पर आईशा भी होती है आईशा जो है थोड़ा दूर जाके वाक करती रहती है तो आईशा वाक करते करते इंसे बात कर रही होती है तो वहीं पर जो है मुनावर बोल देते ह कि आईशा माइक पहन लो, उसने माइक नहीं पहना होता, अपना माइक पहन लो, अभी शेक ने बोला है, तो ऐसा जब मुनावर पहले बोलता है, तो वहीं से एक्चुली में इनकी बाते जो होनी शुरू हुई, तो अभी शेक ने बोला, तू क्यों बोल रहा उसको, तू उस स्टार्ट करते हैं अभिशेक का नाम लेके तो अभिशेक भी जो है इस चीज़ पे reply देने लग जाता है हाला कि आईशा का यहाँ पर कोई भी चीज़ नहीं है पर दोनों को एक reason मिल गया बात करने का तो दोनों जो है एक दूसरे को बात करने लग जाती है और इसके बाद पिल्लो उठाते हैं और पिल्लो से ही जो है अभिशेक को धे धनादन धे धनादन मारने लग जाते हैं फेस पे तो काफी अच्छी बांडिंग जो है वहाँ पर दिखाई दी जो लोग अगर देखा जाए तो बहुत साए लोग जो है इनकी दुश्मनी को इनकी दोस्ती से जादा पसंद करते हैं इनकी दोस्ती को इतना जादा पसंद नहीं कर रहे हैं जितना इनकी दुश्मनी को पसंद किया जा रहा है बिकॉज लोगों को दो लोग चाहिए जो आमने सामने खड़े हूं और लोगों को ये चाहिए कि सोशल मीडिया पर और वो आपस में अपना एक आइडल चुने और उसके लिए फाइट करें और उनको इस चीज़ से मजाता है पर अगर ये दोनों दोस्त बन गए तो लोगों के अर्मान जो है वो धरे के धरे रह जाएंगे इसी के साथ मैं लेती हूं साथ नमस्कार